हेलो दोस्तों, आज एक से लेकर सात मार्च के करंट अफेयर को रिवीजन करेंगे, जिसमें कि टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाएगा। तो आज का पहला क्वेश्चन है, टाटा आईपीएल 2022 का ऑफिशियल पार्टनर कौन बना? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, रूपे। रूपे ये एक Indian multinational financial service and payment service system है, जिसको लॉन्च करा था एनपीसीआई ने। एंड आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर कौन है? तो टाटा ग्रुप। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रशियन ट्रूप्स के द्वारा दुनिया का लार्जेस्ट कार्गो एयरक्राफ्ट को डिस्ट्रॉय कर दिया गया है, इसका नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है मरिया। तो अभी रिसेंटली रूसी सैनिकों के द्वारा दुनिया का लार्जेस्ट कार्गो एयरक्राफ्ट को नष्ट कर दिया है, जिसका नाम है मरिया, यानी कि Antonov A N two twenty five. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर ने महाशिवरात्रि पर 11.71 लाख दिए जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी उज्जैन, जो कि एक मध्य प्रदेश का सिटी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ग्रामीण कस्टमर्स के लिए शोरूम ऑन व्हील्स इनिशिएटिव को किसने लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी टाटा मोटर्स ने। तो शोरूम ऑन व्हील्स इसको कहा गया है अनुभव, और ये अनुभव ये एक door step car buying initiative है ग्रामीण कस्टमर्स के लिए। एंड इस इनिशिएटिव के जरिए टाटा कार्स को प्रमोट किया जाएगा रूरल एंड रिमोट एरियाज़ में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मिनिस्ट्री ने स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट को लॉन्च की है? तो इसका सही उत्तर option C ministry of women and child development ने। तो स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट इसको लॉन्च करा है ministry of women and child development and इसके मिनिस्टर है स्मृति ईरानी। एंड दूसरा है निमहांस, यानी कि national institute of mental health neuro science, जो कि बेंगलोर में स्थित है। और इस प्रोजेक्ट के जरिए इंडिया के महिलाओं के मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव किया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश में ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट कहाँ बनाया जाएगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी होलोंगी में, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश के होलोंगी में इसको बनाया जाएगा एंड इस प्रोजेक्ट का टोटल कॉस्ट होगा 645 करोड़। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने पूरे भारत में 21 ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बनाने के लिए मंजूरी दी है एंड इसमें से गौतम बुद्ध नगर एयरपोर्ट जो कि उत्तर प्रदेश में होगा, ये इंडिया का बिगेस्ट ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट होगा, ठीक है। तो ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट मतलब वैसे एयरपोर्ट जिसका कंस्ट्रक्शन एक अनडेवलप्ड साइट में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हर साल वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे यानी कि विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी थर्ड मार्च को। एंड इस साल 2022 में इसकी थीम है recovering key species for ecosystem restoration. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में क्रिकेटर शेन वार्न का निधन हो गया है, वो किस देश के खिलाड़ी थे? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया के। अगला क्वेश्चन है, हंड्रेड इंडियन स्टार्टअप की मदद के लिए किसने मैटी स्टार्टअप हब के साथ साझेदारी की है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी गूगल ने।
तो under app scale academy programme Google and MeitY startup hub जो कि हंड्रेड इंडियन स्टार्टअप को मदद करेगा ताकि ये जो स्टार्टअप्स हैं ये एक high quality global apps and games को डेवलप कर सके। तो मेटी स्टार्टअप हब ये इनिशिएटिव है ministry of electronics and information technology का। अगला क्वेश्चन है, उंगलिल ओरुवुन पुस्तक निम्नलिखित में से किसकी आत्मकथा यानी कि ऑटोबायोग्राफी है? तो इसका सही उत्तर option B M K Stalin, जो कि तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर है। एंड इस पुस्तक का इंग्लिश नाम है वन अमंग you. अगला क्वेश्चन है, हर साल वर्ल्ड हियरिंग डे कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी थर्ड मार्च को। एंड इस साल 2022 में इसकी थीम है to hear for life listen with care. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्पेस एजेंसी ने G O E S T satellite को लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी नासा ने। तो जी ओ ई एस टी यानी कि geo stationary operational environmental satellite T, जो कि एक वेदर सैटेलाइट यानी कि मौसम उपग्रह है, इसको लॉन्च करा है नासा ने। एंड नासा का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वाशिंगटन डीसी में। अगला क्वेश्चन है, पूरे दुनिया में अरबपतियों की आबादी में भारत का स्थान क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी थर्ड। तो रिसेंटली द वेल्थ रिपोर्ट 2022 जिसको प्रिपेयर किया गया था नाइट फ्रैंक के द्वारा, एंड इसमें इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पूरे दुनिया में 2021 में सबसे ज़्यादा बिलियनियर यानी कि अरबपतियाँ किस देश में हैं? तो एक नंबर पे है यूएसए, जहाँ पे 748 बिलियनियर्स हैं। वहीं पे दूसरे नंबर पे चाइना एंड थर्ड नंबर पे इंडिया, एंड इंडिया में 145 बिलियनियर्स हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में निवेता, ईसा एंड रुचिता ने I S S F world cup 2022 में कौन सा पदक जीता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है गोल्ड मेडल। और ये जो I S S F world cup 2022 हुआ था ये इजिप्ट में हुआ था। एंड इसमें टीम इवेंट में श्री निवेता, ईसा सिंह एंड रुचिता विनेरकर ने गोल्ड मेडल जीता है भारत के लिए। कौन से कैटेगरी में? तो ten metre air pistol category में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जेट एयरवेज के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए संजीव कपूर को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने एक ट्रेन कोलिजन अवॉइडेंस सिस्टम यानी कि टी सी ए एस को विकसित किया है, इसका नाम क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी कवच। तो कवच ये एक ट्रेन कोलिजन अवॉइडेंस सिस्टम यानी कि टी सी ए एस है, जिसको डेवलप करा था research design and standard organisation यानी कि आर डी एस ओ ने, जो कि लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है। एंड इसका सक्सेसफुली टेस्ट किया गया था इंडियन रेलवे के द्वारा साउथ सेंट्रल रेलवे में। और ये जो टेक्नोलॉजी है ये ऑटोमेटिकली ब्रेक अप्लाई कर देंगे जब दो ट्रेन आपस में आमने सामने होगा, जिससे कि कोलिजन होने से यानी कि टक्कर होने से बच सकता है। एंड पहली बार इसको अप्लाई किया जाएगा, इम्प्लीमेंट किया जाएगा मुंबई दिल्ली हावड़ा रूट में।
अगला क्वेश्चन है, हर साल वर्ल्ड ओबेसिटी डे यानी कि विश्व मोटापा दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी फोर्थ मार्च को। एंड इस साल 2022 में इसकी थीम है एवरीबडी नीड्स टू एक्ट। अगला क्वेश्चन है, सेबी की पहली महिला अध्यक्ष किसे अपॉइंट की गई है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है माधबी पुरी बुच को। एंड इन्होंने रिप्लेस करी है अजय त्यागी को। सेबी यानी कि security and exchange board of India, headquarter है मुंबई में। एंड ये आते हैं under ministry of finance government of India के। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस किस शहर में शुरू की गई है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी चेन्नई में। तो India first ambulance for street animals इसको तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में शुरू की गई है। एंड इसको लॉन्च करा था Blue Cross India and four Paw ने। अगला क्वेश्चन है, हेरात फेस्टिवल यानी कि हेरात महोत्सव किस स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी में मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर option C Jammu and Kashmir में। तो हेरात फेस्टिवल ये मेन फेस्टिवल होता है जिसको कश्मीरी पंडित्स के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। हेरात यानी कि नाइट ऑफ हारा, जो कि अनदर नेम है लॉर्ड शिवा का। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस कंट्री के साथ ईस्टर्न ब्रिज सिक्स एक्सरसाइज को सक्सेसफुली कंडक्ट किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी ओमान कंट्री के साथ, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज है eastern bridge six India and Oman के बीच कंडक्ट किया गया था। कहाँ पे? तो एयरफोर्स स्टेशन जोधपुर राजस्थान में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मिनिस्ट्री ने संभव एंड स्वावलंबन इनिशिएटिव्स को लॉन्च की है? तो इसका सही उत्तर option C ministry of micro small and medium enterprise ने। तो संभव एंड स्वावलंबन इनिशिएटिव्स इसको लॉन्च करा है ministry of micro small and medium enterprise ने। एंड इसके जरिए जो भी यूथ यानी कि युवा है उनके बीच एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट किया जाएगा। एंड इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया था international summit on plastic recycling and waste management के दौरान, जिसको ऑर्गेनाइज किया गया था न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, पार्लो एग्रो के फ्रूटी ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? तो इसका सही उत्तर option C both A and B यानी कि आलिया भट्ट एंड रामचरण। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश 2022 वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेज़बानी कर रहा है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी न्यूजीलैंड। तो 2022 का वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप इसको होस्ट कर रहा है न्यूजीलैंड और ये बारहवां एडिशन है, ठीक है। तो कुछ अपकमिंग स्पोर्ट्स इवेंट को देख लेते हैं। तो फीफा वर्ल्ड कप 2022 इसको होस्ट करेगा कतर। ट्वेंटी बाईसवां कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 इसको होस्ट करेगा बर्मिंघम। समर ओलंपिक 2024 ये पेरिस में होगा। आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप 2023 ये इंडिया में होगा। And fifth Khelo India youth 2023 ये मध्य प्रदेश में होगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, महान क्रिकेटर रोड मार्श का हाल ही में निधन हो गया है, वो किस देश के खिलाड़ी थे? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया के। अगला क्वेश्चन है, आईटीयू एरिया ऑफिस निम्नलिखित में से किस स्टेट या फिर यूटी में खोला जाएगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी दिल्ली में। तो recently area office and innovation centre को ओपन करने के लिए होस्ट कंट्री एग्रीमेंट साइन किया गया है between Indian government and ITU, यानी कि इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनिट। और ये जो ITU area office and innovation centre है ये India and South Asian countries को बेनिफिट पहुंचाएगा। तो साउथ एशियन कंट्रीज़ में कौन-कौन है? तो Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, Iran, Maldives, Nepal and Sri Lanka. और ये इस सेंटर का, अ, एम होगा regional telecom development and technical cooperation को प्रमोट करना। तो आईटीयू ये एक यूनाइटेड नेशंस का एजेंसी है for information and communication tele, uh, technologies, ठीक है। इसका फॉर्मेशन हुआ था 1865 में, हेडक्वार्टर है स्विट्ज़रलैंड में एंड इसके प्रेजेंट टाइम सेक्रेटरी जनरल है हुलिन झाओ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स ब्रांड वीदा की घोषणा की है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी हीरो मोटो कॉर्प। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ किस देश के साथ स्वदेशी स्टील्थ फाइटर यानी कि इंडिजिनस स्टील्थ फाइटर के लिए इंजन डेवलप करेगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी फ्रांस के साथ। तो recently indigenous fifth generation advance medium combat aircraft यानी कि ए एम सी ई, तो इस कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के लिए one twenty five kilo newton engine को डेवलप किया जाएगा D R D O and Safran के द्वारा। तो सेफ्रान ये फ्रेंच इंजन मेकर है, ठीक है। तो इन दोनों ने एग्रीमेंट साइन करेगा जल्द ही इंडिया एंड फ्रांस के बीच, ठीक है। तो ए एम सी ए यानी कि indigenous fifth generation advance medium combat aircraft यानी कि लड़ाकू विमान है ये। और स्टील्थ एयरक्राफ्ट क्या होता है? तो स्टील्थ एयरक्राफ्ट का मतलब वैसे एयरक्राफ्ट जो कि रडार के डिटेक्शन से दूर रहता है, यानी कि रडार के डिटेक्शन को रिड्यूस कर सकता है। और ये जो एयरक्राफ्ट है इसका टोटल वेट होगा 25 टन। अगला क्वेश्चन है, सूरज की रोशनी से बने ईंधन का इस्तेमाल करने वाली दुनिया की पहली एयरलाइन बनेगी। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी स्विस एयरलाइन। अगला क्वेश्चन है, सुधीर कुमार सक्सेना को किस राज्य का नया डीजीपी नियुक्त किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी मध्य प्रदेश का। अगला क्वेश्चन है, नेशनल सिक्योरिटी डे यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है फोर्थ मार्च को। तो फोर्थ मार्च 1966 में नेशनल सेफ्टी काउंसिल की स्थापना की गई थी। तो इसी के याद में हर साल नेशनल सिक्योरिटी डे मनाया जाता है फोर्थ मार्च को।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा बैंक गिफ्ट सिटी में कार्यालय यानी कि ऑफिस खोलने वाली पहली मल्टीलेटरल एजेंसी बन जाएगी? तो इसका सही option B, new development bank. तो गिफ्ट यानी कि Gujarat international finance tech city and यहाँ पे पहला ऑफिस खोला जाएगा किस बैंक के द्वारा? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक के द्वारा। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक इसकी हेडक्वार्टर है चाइना की शंघाई में। इसको सेटअप किया गया था ब्रिक्स कंट्रीज़ के द्वारा 2015 में। एंड इसके अभी चार नए मेंबर्स बन चुके हैं, Bangladesh, UAE, Uruguay and Egypt. अगला क्वेश्चन है, हर साल नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है ट्वेंटी एट्थ फरवरी को। तो ट्वेंटी एट्थ फरवरी 1928 को सर सी वी रमन ने रमन इफेक्ट की खोज करी थी, इसलिए हर साल ट्वेंटी एट्थ फरवरी को नेशनल साइंस डे मनाया जाता है। तो इस साल 2022 में इसकी थीम है integrated approach in science and technology for sustainable future. अगला क्वेश्चन है, भारत ने सिंगापुर वेटलिफ्टिंग इंटरनेशनल 2022 में टोटल कितने मेडल्स जीते हैं? तो इसका सही option C, total eight medal जीते हैं, जिसमें से छः गोल्ड है, एक सिल्वर है, एक ब्रॉन्ज मेडल है। एंड मीराबाई चानू ने, जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स में सिल्वर मेडल जीते थे भारत के लिए, इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीती है। क्वेश्चन है, हाल ही में आईडीबीआई बैंक के एमडी तथा सीईओ कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है राकेश शर्मा। अगला क्वेश्चन है, पूजा जतियान ने पैरा आर्चरी वर्ल्ड चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो इसका सही ऑप्शन बी सिल्वर मेडल। तो पैरा आर्चरी वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022 जो कि दुबई में हुआ था, इसमें पूजा जतियान सिल्वर मेडल जीती है। गोल्ड मेडल जीती थी पेट्रिली विनसेंजा जो कि इटली से हैं। अगला क्वेश्चन है, सौरभ चौधरी ने आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2022 में कौन सा पदक जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है गोल्ड मेडल। तो इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन यानी कि आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2022 जो कि कायरो इजिप्ट में हुआ था, इसमें सौरभ चौधरी ने गोल्ड मेडल जीता है भारत के लिए। कौन से कैटेगरी में? तो 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में। अगला क्वेश्चन है, थियो मार्गरीटा मैग्निफिका निम्नलिखित में से क्या है? तो इसका सही ऑप्शन सी बैक्टीरिया। तो रिसेंटली साइंटिस्ट ने दुनिया का लार्जेस्ट बैक्टीरिया की खोज की है एंड इसका नाम रखा है थियो मार्गरीटा मैग्निफिका एंड इसकी साइज है टू सेंटीमीटर, जो कि एक हाउस फ्लाई यानी कि जो मक्खी होता है घर का, उससे भी बड़ा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्थ जन औषधि दिवस का थीम क्या रखा गया था? तो इसका सही ऑप्शन सी जन औषधि जन उपयोगी। तो जन औषधि दिवस वीक इसको फर्स्ट मार्च से सात मार्च 2022 तक मनाया गया था।
एंड ये कौन सा एडिशन था? तो ये फोर्थ एडिशन था। एंड इस साल 2022 में इसकी थीम थी जन औषधि जन उपयोगी। क्वेश्चन है, भारत का पहला smart manage electrical vehicle charging station कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन बी न्यू दिल्ली में, ठीक है। तो India first smart managed electrical vehicle charging station इसको मयूर विहार में सेटअप किया गया है। तो रिवीजन कर लेते हैं। तो इंडिया का largest electrical vehicle charging station इसको कहाँ पे सेटअप किया गया है? तो हरियाणा के गुरुग्राम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय ग्रे हॉर्नबिल, जो इंडियन ग्रे हॉर्नबिल है, निम्नलिखित में से किस नेशनल पार्क में री इंट्रोड्यूस किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है गिर नेशनल पार्क में। तो रिसेंटली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने इंडियन ग्रे हॉर्नबिल्स को गिर नेशनल पार्क में री इंट्रोड्यूस किया गया है आफ्टर एट डिकेड्स, यानी कि अस्सी साल बाद इसको री इंट्रोड्यूस किया गया है गिर नेशनल पार्क में, ठीक है। तो इंडियन ग्रे हॉर्नबिल्स ये फ्रूट ईटिंग बर्ड हैं एंड इसका साइंटिफिक नेम है ओसीसेरोस बिरोस्टरस। अगला क्वेश्चन है, हर साल शून्य भेदभाव दिवस यानी कि जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है फर्स्ट मार्च को। तो जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे पहली बार 2014 में मनाया गया था एंड इस साल 2022 में इसकी थीम है remove laws that harm, create laws that empower. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने किस स्टेट में प्रोजेक्ट बैंक सखी को लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी ओडिशा में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नेक एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरपर्सन किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका सही उत्तर option C doctor Bhushan Patwardhan को। तो इसको अपॉइंट करा था यूजीसी यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने। तो नेक यानी कि ये एक ऑटोनोमस बॉडी है, इसका फॉर्मेशन हुआ था 1994 में, हेडक्वार्टर है बेंगलोर में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आरोग्य वनम का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी रामनाथ कोविंद ने। तो आरोग्य वनम इसका उद्घाटन प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने करा है राष्ट्रपति भवन में। तो ये ये आरोग्य वनम में क्या क्या शामिल है? तो इसमें 215 टाइप्स ऑफ मेडिसिनल प्लांट्स शामिल है, जिस जैसे कि नीम, तुलसी, बेल, अरंड, अर्जुन, अश्वगंधा, ये सारी चीज़ शामिल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में भारत की नवीनतम रैंक यानी कि लेटेस्ट रैंक क्या है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी 120। तो recently centre for science and environment state of India's environment report 2022 जिसको रिलीज़ करा था इंडिया के एनवायरनमेंट मिनिस्टर भूपेंद्र यादव ने। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया की रैंक है 120, लास्ट ईयर इंडिया की रैंक थी 117, ठीक है, ऑन 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। तो इंडिया का रैंक जो घटा है वो 117 से 120 हुआ है। इसका कारण है कि इंडिया के 11 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में बैड परफॉर्मेंस, ठीक है। तो इसमें से क्या क्या शामिल है, जैसे कि जीरो हंगर में इंडिया का खराब प्रदर्शन, good health, well being and gender equality में, ठीक है।
तो सेवेंटीन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इसको अडॉप्ट किया गया था as a part of twenty thirty agenda. किसको आ, किसके द्वारा अडॉप्ट किया गया था? तो वन नाइन्टी टू यूनाइटेड नेशंस के मेंबर ने अडॉप्ट करा था 2015 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में L I C mutual fund के एमडी तथा सीईओ कौन बने हैं? तो इसका सही उत्तर option B T S Ramakrishnan. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत पे से एमडी तथा डायरेक्टर के रूप में किसने इस्तीफा दे दिया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए अश्नीर ग्रोवर ने रिसेंटली भारत पे के जो एमडी तथा डायरेक्टर थे हाल ही में इन्होंने रिज़ाइन दे दिया है। तो भारत पे ये एक इंडियन फिनटेक कंपनी है, 2018 में इसका फॉर्मेशन हुआ था एंड इसके फाउंडर थे अश्नीर ग्रोवर एंड शाश्वत नकरानी, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, उड़ान एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी मिथिलेश तिवारी।